जय माता दी दोस्तों। सोमवार को शिव जी का वार होता है। इस दिन यदि हम विशेष उपाय करते हैं तो भगवान शिव जल्द ही प्रसन्न होकर हमारे ऊपर कृपा बरसानी शुरू कर देते हैं, जिससे घर में सुख समृद्धि के साथ घर में कोई भी पैसों की कमी नहीं रहती। भगवान शिव अपने नाम के अनुरूप बहुत ही भोले हैं। अगर यदि कोई भक्त सच्ची श्रद्धा से उन्हें सिर्फ एक लोटा पानी अर्पित करे तो भी ये प्रसन्न हो जाते हैं, इसलिए इन्हें भोलेनाथ भी कहा जाता है। हर व्यक्ति किसी न किसी परेशानी के चलते दुखी रहता है, लेकिन कुछ सरल उपाय करके भोलेनाथ को प्रसन्न किया जा सकता है। भगवान शिव की कृपा से विवाह में आ रही सभी रुकावटें, धन संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। दोस्तों, सोमवार के दिन शिवलिंग पर केसर मिला दूध अर्पित करके विवाह में आ रही सभी रुकावटें दूर होती हैं। इसके साथ ही शीघ्र विवाह के योग भी बनते हैं। धन प्राप्ति के लिए मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। गोलियां खिलाते समय भगवान शिव का ध्यान करते रहना चाहिए। इच्छा पूर्ति के लिए सोमवार को 21 बिल्व पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर अर्पित करें। सुख समृद्धि की प्राप्ति के लिए और परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए नंदी यानी कि बैल को घास खिलाएं। गरीबों को भोजन कराने से घर में अन्न की कमी नहीं होती है। इसके साथ ही पितरों की आत्मा को शांति मिलती है और भगवान शिव हमेशा प्रसन्न रहते हैं। जल में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय का जाप करें। ऐसा करने से व्यक्ति को आत्मिक शांति मिलती है। घर में धन की वृद्धि के लिए पारस शिवलिंग की स्थापना करें और हर सोमवार को उसकी पूजा करें और प्रतिदिन भी पूजा करें। सोमवार के दिन आटे से 11 शिवलिंग निर्मित करके 11 बार उनका जल अभिषेक करने से संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। रोगों से मुक्ति के लिए शिवलिंग का 101 बार जल अभिषेक करें। जल अभिषेक करते समय ओम जू सहा मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। इससे भगवान शिव हमेशा खुश रहते हैं। अगर पापों से मुक्ति और सुखों की प्राप्ति करनी है तो सोमवार के दिन भोलेनाथ को तिल और जौ अर्पित करें। भगवान शिव को जौ अर्पित करने से सुखों में समृद्धि और तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है और घर में सुख समृद्धि के साथ पैसों की आवक बढ़ेगी, घर में बरकत रहेगी और घर से नकारात्मक शक्तियां बाहर चली जाएंगी और घर में सकारात्मक शक्तियों का वास होगा और घर में किसी भी चीज की कभी भी कोई कमी नहीं रहेगी। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।